नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वीडियो का, वो होने वाला है पीआरटी शिक्षक वैकेंसी इन उत्तराखंड। ऑल राइट, जैसे कि आप सभी लोग भी काफ़ी टाइम से इवन चर्चाओं का विषय था ये वैकेंसी। प्रदेश में 380 विशेष शिक्षकों को नियुक्ति दी जानी है, आप सभी लोग जानते हैं। जनपदवार इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। इवन प्रीवियस वीडियो में भी मैंने काफ़ी सारी वैकेंसीज जो रिलीज़ किए गए थे आपके जनपदवार, उनका नोटिफिकेशन भी शेयर करा है। अगर आप लोग हमारे Telegram ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर जुड़े हुए हैं तो मैंने आपके साथ पीडीएफ इवन शेयर करे हैं each one of time period पर, जैसे आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज रिलीज़ किया गया है। ऑल राइट, और आज की इस वीडियो के अंतर्गत मैं इसमें जानकारी देने वाला हूं आप सभी अभ्यर्थियों को, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं पीआरटी स्पेशल एजुकेटर के लिए तो आप किस तरीके से आवेदन करेंगे, कौन कौन से जनपद के अंतर्गत नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, क्या इसकी शैक्षिक योग्यता है, जनपदवार कितनी पोस्ट आपकी रिलीज़ की जाएंगी, तो वो सारी जानकारी आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम कवर करने वाले हैं। So if you are visiting to the channel for the first time then you must subscribe the channel and along with this definitely hit the notification bell icon made nearby. So let get started to the video. First of all, आप सभी लोग जानते हैं कि उत्तराखंड के अंतर्गत प्रदेश भर में प्रारंभिक शिक्षा संवर्ग के तहत दिव्यांगों के लिए विशेष शिक्षा के अंतर्गत 380 सहायक अध्यापकों की भर्ती की जानी है। इस संबंध में निदेशक प्रारंभिक शिक्षा वंदना गबर्याल की ओर से आदेश जारी कर दिए गए हैं। 5 अप्रैल 2023 को ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया था। प्रारंभिक शिक्षा उत्तराखंड के अंतर्गत सहायक अध्यापक प्राथमिक विशेष शिक्षा के नवसृजित पदों पर नियुक्ति की कार्रवाई किए जाने के संबंध में, और इसका जो पीडीएफ है वो मैंने अपने Telegram ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर भी साझा किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आप रिडायरेक्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, ये 380 पदों पर आपका वैकेंसी जारी किया जाएगा। ये गवर्नमेंट जॉब आपको देखने को मिलेगा उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत। पीआरटी इसके लिए विशेष शिक्षा के अंतर्गत, स्पेशल एजुकेशन के अंतर्गत जो बीएड वाले कैंडिडेट हैं वो ही आवेदन करने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। तो जनपदवार देखिए वैकेंसी का आपके पास डिटेल दिया गया है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपको पौड़ी के अंतर्गत देखने को मिलेंगे, 60 पद जारी किए गए हैं। ऑलराइट, चमोली के अंतर्गत आपका 36 पोस्ट है, रुद्रप्रयाग जनपद के अंतर्गत 12 पद हैं, टिहरी के अंतर्गत 36 हैं, उत्तरकाशी के अंतर्गत आपका 24 है, देहरादून के अंतर्गत 24 है, हरिद्वार के अंतर्गत भी आपको 24 पोस्ट देखने को मिलेंगे, नैनीताल के अंतर्गत 32 हैं, अल्मोड़ा के अंतर्गत 44 हैं, बागेश्वर के अंतर्गत आपका 12 पद आपको देखने को मिलेंगे, चंपावत के अंतर्गत 16 पद हैं, जबकि पिथौरागढ़ जनपद के अंतर्गत आपका 32 पोस्ट हैं, उधम सिंह नगर के अंतर्गत 28 पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। कुछ जनपदों में नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है, कुछ जनपदों के अंतर्गत नोटिफिकेशन अभी जारी होगा। 380 पद आपको इस तरीके से टोटल देखने को मिलेंगे। एंड इवन विज्ञापन का परफॉर्मा भी मैंने अपने Telegram ग्रुप पर शेयर करा था, इसका पीडीएफ अगर आप लोगों ने चेकआउट नहीं करा है तो ज़रूर चेकआउट करें। और इसमें आपके कार्यकारी आदेश के बारे में, जिसमें कि आपका भर्ती का स्रोत क्या है, शैक्षिक अर्हताएँ क्या रहने वाली हैं, शैक्षिक अर्हताएँ भर्ती की प्रक्रिया के संबंध में, और भी काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट आपका किस तरीके से मेरिट बनेगा, वो सारी पीडीएफ मैंने अपने Telegram ग्रुप पर शेयर करी थी।
देखिए one of the most important role play करता है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अगर आप फुलफिल करते हैं तभी आप फॉर्म फिल कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे विशेष शिक्षक पदों के लिए। ऑलराइट, तो ये समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेसिक से मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। सर्वप्रथम आपका ग्रेजुएट है, देखिए यहाँ पर बताया गया है स्नातक अगर आपका है तो आप एलिजिबल माने जाएंगे, और इसके साथ अगर आपका आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त डीएलएड है, स्पेशल डीएलएड, आपका अगर आरसीआई के अंतर्गत स्पेशल डीएलएड या विशेष शिक्षा या फिर बीएड विशेष शिक्षा यानी बीएड स्पेशल या स्पेशल बीएड जिन भी कैंडिडेट के पास है वो ही इसके लिए एलिजिबल होंगे और वो ही इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो आरसीआई को, जैसे कि अगर आप सभी लोगों के माइंड में क्वेश्चन आएंगे अबाउट आरसीआई, तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया यानी आपका भारतीय पुनर्वास परिषद को ये अधिकार प्राप्त होता है कि वो जो दिव्यांग कैंडिडेट हैं उनके लिए, उनकी एजुकेशन के लिए एक विशेष पाठ्यक्रम आयोजित करते हैं और उसमें जितने सारे इंटरेस्टेड जो कैंडिडेट हैं जो कोर्स परस्यू करना चाहते हैं, लाइक आपका स्पेशल एजुकेशन हो गया बीएड से और आपका डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन हो गया, तो उन कैंडिडेट को उस कोर्स के अंतर्गत ट्रेंड किया जाता है और जो भी स्पेशल नीडी कैंडिडेट होते हैं उनको एजुकेट किया जाता है, उनको शिक्षा दी जाती है उन ट्रेंड शिक्षक के द्वारा। ऑलराइट, तो आई होप सो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। ऑलराइट, और इसके अंतर्गत अगर आपका यूटेट एग्जामिनेशन क्वालिफाइड है यानी आपका टेस्ट फर्स्ट एग्जामिनेशन अगर आपका क्वालिफाइड है तो आप एलिजिबल माने जाएंगे। तो इसमें यह भी बताया गया कि चयन के उपरांत जो भी नव नियुक्त विशेष शिक्षक होंगे उनको दो वर्ष के भीतर आपका एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छः महीने का सेतु पाठ्यक्रम ब्रिज कोर्स आवश्यक रूप से अपना पूरा करना होगा। और नेक्स्ट इसमें जो इंपॉर्टेंट है भर्ती की प्रक्रिया के संबंध में है, तो यहाँ पर जानकारी देगी कि जनपद स्तर पर पंजीकृत विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षण हेतु विशेष शिक्षकों की जो नियुक्ति है उसकी जो विस्तृत विज्ञापन प्रकाशित की जाएगी। और इवन मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी कवर करा है, प्रकाशित विज्ञप्ति में आपकी शैक्षिक अर्हता, आयु एवं भर्ती से संबंधित समस्त शर्तें उल्लेखित की जाएंगी। नाउ ये इंपॉर्टेंट है किस तरीके से आपका सिलेक्शन रहेगा, तो मेरिट मेरिट बेस्ड ही आपका सिलेक्शन रहने वाला है और इसमें जो जानकारी दिया गया है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ऑलराइट, इसका जो पीडीएफ हमारे Telegram ग्रुप पर अवेलेबल है, बिकॉज अगर आप लोग आवेदन करेंगे तो आप लोगों के लिए भी जानना इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से इसमें सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है। तो देखिए इसमें जानकारी दिया गया कि जो भी आवेदन प्राप्त होंगे उनके सापेक्ष अभ्यर्थियों के नाम और उनकी जो शैक्षिक योग्यता है, प्रशिक्षण योग्यता है उसके एवं अध्यापक पात्रता परीक्षा में प्राप्त गुणांकों के योग के अनुसार इसमें श्रेष्ठता के अवरोही क्रम में रखे जाएंगे। इसके लिए आपका निर्धारित जो शैक्षिक प्रशिक्षण अर्हता के अनुसार ही पात्रता सूची यानी आपका मेरिट सूची जारी किया जाएगा, जिसमें कि अगर आपके हाई स्कूल का परसेंटेज कैलकुलेट होगा, जिसमें कि आपका गुणांक दिया गया कि अंकों का परसेंटेज जो रहेगा मल्टीप्लाई होगा zero point seven five divide होगा टेन से। इंटरमीडिएट का इस तरीके से रखा गया है परसेंटेज, स्नातक अंकों का परसेंटेज है। नेक्स्ट इसमें प्रशिक्षण बीएड विशेष शिक्षा अथवा डीएलएड विशेष शिक्षा अथवा आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष डिप्लोमा बताया गया। सैद्धांतिक का, सैद्धांतिक में आपका अंकों का परसेंटेज रहेगा, मल्टीप्लाई होगा 3.0, डिवाइड होगा 10 से। साथ में प्रयोगात्मक यानी प्रैक्टिकल से आपका अंकों का परसेंटेज मल्टीप्लाई 1.50 डिवाइड किया जाएगा 10 से। अध्यापक पात्रता परीक्षा में आपका 1 से लेकर 5 तक यानी आपका टेट एग्जामिनेशन फर्स्ट वाला, जिसमें कि आपका अंकों का परसेंटेज रहेगा, चाहे आपका सिक्सटी थ्री है, सिक्सटी फाइव है या सिक्सटी है या फिफ्टी फाइव है, मल्टीप्लाई होगा वन से, डिवाइड किया जाएगा टेन से। तो इस तरीके से आपका गुणांक कैलकुलेट किया जाएगा और इस हिसाब से आपका चयन का सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। चयन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया कि इसमें जनपद स्तर पर विशेष शिक्षकों की पात्रता सूची तैयार किए जाने हेतु उत्तराखंड राज्य की प्रारंभिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली 2012 तथा यथा संशोधित में सीधी भर्ती हेतु निर्धारित समिति के अनुसार ही निम्नवत समिति होंगी। तो यहाँ पर इसकी जानकारी दिया गया है। और देखिए नियुक्ति की प्रक्रिया के संबंध में भी जानकारी दिया गया कि चयनित विशेष जो शिक्षक होंगे उनको पहले विकास खंड के अंतर्गत तथा ऐसे विद्यालयों में चरणाबद्ध रूप से जहां विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की जिन स्कूल में जनसंख्या ज़्यादा होगी तो प्रथमतः वहां पर उनके तदुपरांत अवरोही क्रम में नियुक्ति प्रदान की जाएगी। तो नेक्स्ट में बताया गया है कि जनपद में ऐसे विशेषों को क्लस्टर नोडल के रूप में चिन्हित किया जाएगा जहाँ पर विशेष आवश्यकता वाले बच्चे यानी जहाँ पर चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड अधिक संख्या में पंजीकृत हैं, तो क्लस्टर में सम्मिलित ऐसे विद्यालय जिसमें कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे की संख्या सर्वाधिक है, उन्हें सर्वप्रथम विशेष शिक्षकों के उन विद्यालय के अंतर्गत नियुक्ति दी जाएगी। और इसके अंतर्गत आपका जो वेतनमान रखा गया है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग ही मिलेगा और ये आपका गवर्नमेंट जॉब रहेगा। वेतनमान आपका पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये आपको देखने को मिलेगा। ना अभी काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के माइंड में क्वेश्चन आएंगे कि कौन कौन से जनपद के अंतर्गत रिलीज़ कर दिए गए फॉर्म। तो आज की डेट में जिस डेट में मैं वीडियो पब्लिश कर रहा हूँ वो भी फिलहाल आपको I think so newspaper के अंतर्गत तो जो जनपद के अंतर्गत जारी किए गए हैं आपका चंपावत हो गया, उत्तरकाशी हो गया और बागेश्वर एंड पिथौरागढ़ जनपद हो गया। इन चारों जनपद के अंतर्गत आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा। तो चंपावत के अंतर्गत ये दस चार दो हज़ार तेईस की डेट में पब्लिश किया गया है। इसका आप विज्ञापन संख्या चेकआउट कर सकते हैं। सहायक अध्यापक प्राथमिक विशेष शिक्षक के पद पर चयन हेतु विज्ञप्ति जारी किया गया है। इसके लिए विज्ञापन प्रकाशन की तिथि ग्यारह अप्रैल दो हज़ार तेईस है और ऑफलाइन इसके लिए जो फॉर्म फिल होंगे ऑफलाइन मोड में होंगे। दो मई दो हज़ार तेईस तक इसके फॉर्म फिल होंगे। ऑल उत्तराखंड के जो अभ्यर्थी हैं वो उसके लिए एलिजिबल हैं अगर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं। ऑल राइट, ऑफलाइन आवेदन प्रेषित करने का पता दिया गया है जिलाधिकारी, जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा विकास खंड चौड़ चंपावत। तो रिक्तियों की जो स्थिति है वो यहाँ पर जानकारी दिया गया है सहायक अध्यापक प्राथमिक विशेष शिक्षक के लिए, जिसमें कि एससी के लिए टोटल इसमें वैसे तो नॉर्मल टोटल सोलह पोस्ट हैं, एससी के लिए तीन पद हैं, एसटी के लिए एक पोस्ट है, ओबीसी के लिए दो हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए टू पोस्ट हैं, पीएच कैंडिडेट के लिए वन पोस्ट है, अदर के लिए सात पद रखे गए हैं। वेतनमान आपका लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग रखा गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने प्रीवियस वीडियो में शेयर कर दी है। अगर आप ग्रेजुएट हैं आवेदन कर सकेंगे। साथ में आपका स्पेशल एजुकेशन बीएड होना चाहिए या फिर डीएलएड होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन के साथ, और साथ में आपका टेट एग्जामिनेशन फर्स्ट क्वालिफाइड होना चाहिए। ऑलराइट, उसके बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि ये आपका समूह के अंतर्गत सीधी भर्ती पर इसमें नियुक्ति दी जाएंगी। नेक्स्ट आपका एज लिमिट के बारे में बताया गया है कि आपका 21 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए एज और 42 वर्ष से अधिक न हो। और अभ्यर्थी की जो आयु है वो 1 जनवरी 2023 को 21 वर्ष से कम तथा 42 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। Uttarakhand राज्य की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य जनजाति, पिछड़ा वर्ग तथा अन्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के मामले में जिन्हें राज्य सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित किया गया है, ऐसे अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। और नेक्स्ट इसमें है आवेदन। अभ्यर्थी निर्धारित प्रारूप पर आवेदन कर सकेंगे। आवेदन पत्र के साथ अपने वांछित शैक्षिक प्रमाण पत्रों की सुस्पष्ट पठनी आपको सुप्रमाणित छायाप्रति के साथ आवेदन पत्र में शैक्षिक एवं प्रशिक्षण योग्यता के विवरण में लिखित एवं प्रयोगात्मक विषय प्राप्तांक एवं पूर्णांक पृथक पृथक रूप से अंकित करने होंगे। स्वयं का पता लिफाफे के लिफाफे के लिए बताया गया है। लिफाफे रुपये आपको तीस रुपये के डाक टिकट सहित संलग्न करना होगा और चयन समिति द्वारा इसमें अभ्यर्थी के आवेदन पत्रों की अंक गणना एवं संलग्न शैक्षिक प्रशिक्षण एवं अन्य प्रमाण पत्रों की जांच संबंधित मूल अभिलेखों से की जाएगी, जिसकी तिथि के संबंध में पृथक विज्ञप्ति के माध्यम से उनको अवगत कराया जाएगा। ऑलराइट, और इसके लिए बताया गया कि पूर्ण रूप से भरे हुए आवेदन पत्र आप पंजीकृत स्पीड पोस्ट डाक द्वारा 2 मई 2023 शाम 5 बजे तक जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा श्रीखंड चौड़ चंपावत के कार्यालय में स्वीकार किए जाएंगे। तो नियत तिथि तथा समय के पश्चात आपको आवेदन करना है, because offline mode है तो आपको जल्द से जल्द ही आवेदन करना है। नेक्स्ट में बात करेंगे आवेदन पत्र का प्रारूप आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप प्राप्त कर सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा जनपद चंपावत के कार्यालय से। और नेक्स्ट फॉर्म आपके कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा पिथौरागढ़ के अंतर्गत भी जारी कर दिए गए थे, जिसका नोटिफिकेशन मैंने प्रीवियस वीडियोस के अंतर्गत कवर करा है। लिंक इन डिस्क्रिप्शन है, आप लोग भी रिडायरेक्ट कर सकते हैं और चेकआउट कर सकते हैं। इसकी जानकारी भी मैंने उस वीडियो के अंतर्गत संपूर्ण दी थी आप लोगों के साथ और शेयर करी थी। और इसी क्रम में आपका कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा बागेश्वर के अंतर्गत भी इसके फॉर्म रिलीज़ कर दिए गए हैं। ऑफलाइन मोड में आवेदन प्रक्रिया जारी है। आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप लोग भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा बागेश्वर के अंतर्गत भी इसके फॉर्म छः अप्रैल 2023 की डेट में विज्ञापन इसमें सात अप्रैल 2023 की डेट में ऑफिशियली विज्ञापन प्रकाशन कर दिए गए थे। आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, ऑफलाइन मोड में इसके फॉर्म फिल्ड अभी हो रहे हैं और बाकी अन्य जनपदों के जैसे ही रिलीज़ किए जाते हैं वो जानकारी भी आपको हमारे Telegram ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn और हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से जानकारी साझा की जाएगी। चैनल से जुड़े रहें। मेक श्योर कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर हिट करें।